मसकार दोस्तों मैं मोहन चोहन स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटुब चैनल में आज किस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपकी गैलरी से कोई भी फोटो आपका मन पसंद फोटो आपका कट गया है तो आप उसे कैसे बापिस करोगे आज किस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे चाहें आपका कितना भी पुराना फोटो हो अगर आपकी गैलरी में से कट गया है तो आप उसे कैसे बापिस करोगे जैसा कि आप यहां देख सकते हो इस परकार थे जितना भी आप यहां नीचे आओगे उतना ही आपके जितने पुराने फोटो डिलेट हुए होंगे वैसा आपके सामने यहां सो करेगा तो गैस अगर यह हमारा छोटा सा वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्स्राइक कर देना तो गैस जितना भी आप नीचे आओगे उतने ही आपके पुराने जितने ज़्यादा से ज़्यादा आपके पुराने फोटो होंगे वैसा आपको यहां नीचे मिल जाएंगे तो गैस यह लोडिंग लेने में थोड़ा टाइम लेता है तो आपको इस तरीके से इसे लोड रहने देना है जितनी भी ये लोटिंग लेगा आपके सब फोटो आपके सामने सो करेगा तो guys चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम आपको वताते हैं किस तरीके से आपको ये है application download तो guys सबसे पहले आपको इस red वाले वटन को दवा के हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बगल में आपको वैल आइकन दीखेगा आपको इस पे क्लिक करके all पे select कर लेना है तो guys इतना करने के बाद आपको back आ जाना और आपको अपना play store खोल लेना है तो मैं यहाँ पर अपना play store खोल लेता हूँ और play store खोलने के बाद आपको यहाँ play store पर एक application सर्च करना है तो web application कौन सा है आपको यहाँ पर सर्च करना है this d-i-s-h this digger तो मैं यहाँ पर this space देगे digger d-i-g-e-r तो जब आप इतना यहाँ सर्च करोगे तो आपके सामने यह application आ जाएगा सबसे नीचे वाले link पर आपको किलिक करना है this d-i-g-r photo recovery तो आपको इसी link पर किलिक करके तो guys आपसे इस application का interface कुछ इस तरीके से होगा आपको यह download कर लेना है तो आप इसकी rating देख सकते हो यह 100 million से भी अधिक लोगों ने download क्या हुआ है तो आपको इसी install पर किलिक कर देना है और किलिक करने के बाद guys आपको यह download कर लेना है आपका कितना भी पुराना photo हो इस application की मदद से बापिस आजाएगा और मैं आपको यह बताऊँगा कि आपको किस तरीके से दुवारा से आपको गैलरी में बुलाना है तो guys यह application डाउनलोड हो रहा है डाउनलोड हो चुका है मैं open पर किलिक कर देता हूँ जैसे ही आप open पर किलिक करोगे तो मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ कि इसका interface किस तरह का है आप यहाँ देख सकते हो सबसे नीचे application मैं इसे open कर लेता हूँ तो guys जैसे ही आप इसे open करोगे तो यह आपके सामने खुल जाएगा और यहाँ पर आपको start basic photo scan पर आपको किलिक कर देना है तो guys मैं यहाँ पर किलिक कर देता हूँ किलिक करने के बाद यह यहाँ से permission मांगा यहाँ पर आपको allow कर देना है allow करने के बाद guys जब आपकी scanning श्टार्टिंग हो तो guys जोन सावी photo आपको यहाँ पर recover करना है वापिस करना आपको इसी photo पर जाना है और जानने के बाद आपको यहाँ बरावर में 3 dot दिख रहा होगा तो आपको इसी इस पर टिक करके 3 dot पर किलिक कर देना है तो मैं 3 dot पर किलिक करता हूँ तो आपको save this file recovery तो आपको इसी दूसरे बारे option पर किलिक कर देना है इतना करने के बाद guys जब इस अपने photo को किस folder में recover करोगे तो आपको यहाँ से वे अपना folder चूज कर लेना है यहाँ नहीं चूज करते हो तो आपको select direct इस पर किलिक कर देना और ची के बराबर में यह आपका photo recover हो जाएगा तो मैंने यहाँ कर दिया है तो आप यहाँ देख सकतो यह successfully हो चुका है तो मैं यह successfully हो चुका है इतना होने के बाद चलो मैं एक बार हैं चेक कर लेता हूं कि हमारा बापिस आया है अथवा नहीं आया तो आपको मैं gallery खोल के दिखा देता हूं कि हमारा यह photo बापिस आचुका है अथवा नहीं आया तो guys gallery में जाता हूँ और gallery में जाने के बाद अभी मैं फिलाल का photo दिखाता हूँ recent में जाके जितने भी नए photo होते हैं ताजे photo होते हैं या notification होते हैं वैसर recent में आती हैं तो guys आप यहां देख सकते हो यह मेरा photo यहां पर recover हो चुका है इसी पिरकार से आपका जितना भी पुराना photo हो आप इसकी मदद से आपने सारे photo को वापिस ले सकते हो तो guys यह हमारा छोटा सा video अगर आपको पसंद आए तो video को like कर देना चैनल को subscribe जरूर कर देना